ऑल राइट गाइज, तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैंने हंड्रेड परसेंट इन्वेस्ट कर दिया है, जो कि फुल कंपाउंडिंग कर दिया है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग quotex में टेन डॉलर से कंपाउंडिंग करने वाले हैं, तो वीडियो में बने रहिए, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है गाइज। तो देख सकते हो यहाँ पे मैंने हंड्रेड डॉलर के यहाँ पे कंपाउंडिंग कर दिया है। देखते हैं स्टेट का क्या रिजल्ट होता है। और ये trade hundred percent green candle बनने वाली है, तो आप लास्ट सेकंड तक देख लेना गाइज। एक कैंडल ग्रीन कैंडल बन के हमारी यहाँ पे शॉर्ट शॉर्ट डन होने वाली है। तो आप लोग वेट करिए क्या होता है स्टेट का रिजल्ट। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कितना डीप डाउन चल रहा था। तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे ग्रीन कैंडल बन रही है, हमारी ट्रेड विन ही जाने वाली है। क्योंकि गाइज यहाँ पे मेरा शॉर्ट शॉर्ट था, तो शॉर्ट शॉर्ट पे मैंने यहाँ पे ट्रेड किया था, तो हंड्रेड परसेंट इसको विन ही जाना चाहिए। ऐसे ही मैं hundred percent short short signal अपने फ्री टेलीग्राम चैनल पे देता हूँ, जहाँ पे आप ज्वाइन करके फ्री टेलीग्राम चैनल से आप शॉर्ट शॉर्ट सिग्नल कॉपी करके प्रॉफिट कर सकते हो। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे हमारा फर्स्ट स्टेप कंपाउंडिंग डन हो चुका है गाइज। तो यहाँ पे मैंने सेकंड स्टेप कंपाउंडिंग भी कर दिया है, जो कि शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड यहाँ पे मैंने लगा दिया है, जो कि हमारा सेकंड स्टेप कंपाउंडिंग होने वाला है। तो देखते हैं स्टेट का क्या रिजल्ट होता है। मेरे हिसाब से इसको ग्रीन कैंडल ही बनना चाहिए। तो लास्ट सेकंड तक देखते हैं स्टेट का क्या रिजल्ट होता है। तो आप लोग वेट करिए गाइस, देखते हैं स्टेट का क्या रिजल्ट होता है। और हाँ गाइज, अगर आप लोग फ्री टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन नहीं हुए तो ज्वाइन हो जाइए गाइज। तो चलिए देखते हैं स्टेट का क्या रिजल्ट होता है। अभी कुछ सेकंड बाकी हुए हैं, तो देखते हैं स्टेट का क्या रिजल्ट होता है गाइज। मेरे हिसाब से इसको तो ग्रीन कैंडल ही बनना चाहिए, हमारी शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड हमारी इसको विन जाना चाहिए। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो शॉर्ट शॉर्ट हमारी ट्रेड यहाँ पे विन जा चुकी है। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैंने back to back two step compounding done कर चुका हूँ। अभी मैं और करने वाला हूँ, इस अकाउंट को अच्छा खासा ग्रो करूँगा, जहाँ पे मुझे अच्छी गुड एंट्री के साथ ट्रेड मिलेगी, जहाँ पे मुझे शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड मिलेगी वहाँ पे मैं ट्रेड करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं वेट करके ट्रेड करूँगा गाइज, क्योंकि यहाँ पे मुझे शॉर्ट शॉर्ट के साथ ट्रेड करना है और इस कंपाउंडिंग को जो है कंप्लीट करना है, जो मेरा टारगेट है उसको अचीव करना है। तो वेट करिए आप लोग, यहाँ पे जहाँ पे मुझे अच्छी एंट्री मिलेगी वहीं पे मैं ट्रेड करने वाला हूँ। अभी मैं वेट करूँगा, जहाँ पे मुझे शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड दिखने वाली गाइज, तो वहाँ पे मैं ट्रेड करने वाला हूँ। सो गाइज, तो यहाँ पे मैं बहुत टाइम से वेट कर रहा था, मुझे एंट्री दिख नहीं रही थी, जो मेरा शॉर्ट शॉर्ट कोई दिख नहीं रहा था। तो यहाँ पे मेरा शॉर्ट शॉर्ट एक ट्रेड बना हुआ है, तो यहाँ पे मैं फुल कंपाउंडिंग कर दिया हूँ और इसको हंड्रेड परसेंट यहाँ पे रेड कैंडल बनना चाहिए, तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पे रेड कैंडल बनने वाली है। आप लोग वेट करिए गाइज, देखते हैं इस ट्रेड का क्या रिजल्ट होता है, क्योंकि यहाँ पे मैं शॉर्ट शॉर्ट पर ही ट्रेड कर रहा हूँ। अभी तक जितनी भी मैंने ट्रेड की सारी शॉर्ट शॉर्ट पर ट्रेड की है और इसको भी हंड्रेड परसेंट रेड कैंडल बनना चाहिए। तो आप लोग वेट करिए, देखते हैं इस ट्रेड का क्या रिजल्ट होता है।
तो देख सकते हैं ये हमारी ट्रेड विन जा रही है, जो कि हंड्रेड परसेंट यहाँ पे रेड कैंडल बनना चाहिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट रेड कैंडल बन रही गाइस। तो हमारा यहाँ पे शॉर्ट शॉर्ट डन हो चुका है, जो कि यहाँ पे थ्री स्टेप COMPOUNDING हमारी हम लोग की यहाँ पे डन हो चुकी है गाइस। तो यहाँ पे मैं देख रहा हूँ जहाँ पे मुझे अच्छी एंट्री के साथ ट्रेड मिलेगा, शॉर्ट शॉर्ट हम लोग का ट्रेड मिलेगा तो हम लोग ट्रेड करेंगे, जो कि हमारा यहाँ पे एक शॉर्ट शॉर्ट था जो कि डन हो चुका है। अभी मैं और शॉर्ट शॉर्ट खोज रहा हूँ, तो ये भी हमारा एक शॉर्ट शॉर्ट बन सकता है गाइस। तो यहाँ पे मैं हंड्रेड परसेंट करूँगा ट्रेड। अगर ये थोड़ा सा शेप्ड कैंडल बन चुकी है गाइस, तो देखते हैं, क्योंकि ये हमारा शॉर्ट शॉर्ट है प्लस यहाँ पे हमारा शेप्ड कैंडल बना हुआ है, तो थोड़ा सा डाउट हो रहा था मुझे, लेकिन अभी विन जा रही है क्योंकि शेप्ड कैंडल थोड़े से जो है रॉन्ग कैंडल होते हैं, मतलब कि वो इंडिसीजन ऑफ द मार्केट होते हैं गाइस। तो वहाँ पे हम लोग का ट्रेड नहीं करना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे मेरा शॉर्ट शॉर्ट बना था, उस हिसाब से मैंने यहाँ पे ट्रेड किया, तो हंड्रेड परसेंट हम लोग का यहाँ पे ट्रेड विन जा रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हंड्रेड परसेंट हम लोग का ट्रेड यहाँ पे विन जा रहा है, जो कि इसको विन ही जाना चाहिए। और अच्छा खासा हम लोग का यहाँ पे अमाउंट ग्रो होने वाला है, जो कि हमारा यहाँ पे फोर्थ स्टेप COMPOUNDING डन हो जाएगा। ट्रेड विन होने के बाद हम लोग का फोर्थ स्टेप COMPOUNDING डन होने वाला है। तो देखते हैं और भी हम लोग एंट्री यहाँ पे खोजेंगे, शॉर्ट शॉर्ट के साथ ही ट्रेड करेंगे, वेट करके ट्रेड करेंगे गाइज, क्योंकि यहाँ पे मुझे जल्दबाजी नहीं करना है, क्योंकि इस COMPOUNDING को अच्छा खासा ले जाना है, इस अमाउंट को अच्छा खासा ग्रो करना है। तो देखते हैं क्या होता है, यहाँ पे कैंडल कौन सी बनती है, हमें फिर से शॉर्ट शॉर्ट मिलेगा या नाइन्टी परसेंट वाला जो ट्रेड मिलेगा उस पर हम लोग ट्रेड करेंगे। सेवेंटी एटी परसेंट वाले पे ट्रेड नहीं करेंगे, शॉर्ट शॉर्ट प्लस नाइन्टी परसेंट जो हम लोग का ट्रेड रहेगा उसी पे हम लोग ट्रेड करने वाले हैं। तो आप लोग वेट करिए, देखते हैं हम लोग को एंट्री मिलती है तो हम लोग ट्रेड करेंगे। तो गाइस तो यहाँ पे मुझे एंट्री मिलने वाली थी, तो यहाँ पे मैंने फुल COMPOUNDING फिर से कर दिया है गाइस। तो देखते हैं इस ट्रेड का क्या रिजल्ट होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस हमारी ट्रेड यहाँ पे hundred percent short short win जा चुकी है। अभी हमारा यहाँ पे COMPOUNDING डन हो चुका है गाइस। तो देखते हैं अभी क्या होता है। यहाँ पे मैं वेट कर रहा था, बहुत टाइम से वेट कर रहा था, तो यहाँ पे मेरी शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड बन चुकी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड बन चुकी है, तो इसको हंड्रेड परसेंट यहाँ पे रेड कैंडल ही बनना चाहिए। तो देखते हैं इस ट्रेड का क्या रिजल्ट होता है, अच्छा खासा रेड कैंडल बनेगी जो कि वीक कैंडल बनना चाहिए। तो देखते हैं इस ट्रेड का क्या रिजल्ट होता है। हमारी ट्रेड हंड्रेड परसेंट शॉर्ट शॉर्ट जानी चाहिए गाइस, क्योंकि यहाँ पे मैं बहुत टाइम से इसको वेट कर रहा था इस कैंडल को यहाँ तक आने का, और इस कैंडल ने बता दिया है कि यहाँ पे सेलर्स आने वाले, क्योंकि आप वीक्स देख सकते हो, वीक्स कितना जिस जो इसका टेल है कितना लॉन्ग हो रहा है, टेल रॉन्ग हो रहा है, प्लस यहाँ पे इसका हेड नहीं है, तो उस हिसाब से इसको रेड कैंडल बनना चाहिए। तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल बन रही है, और ये हमारी ट्रेड शॉर्ट शॉर्ट विन जाने वाली है गाइज। तो चलिए, और जहाँ पे मुझे एंट्री मिलेगी, परफेक्ट एंट्री मिलेगी तो मैं ट्रेड करूँगा।
सो गाइज यहाँ पे मैंने फुल COMPOUNDING कर दिया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मैंने फुल COMPOUNDING कर दिया और हमारी hundred percent short short trade होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे मेरा एक शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड बना हुआ था। मैं आपको बताता हूँ कौन सी शॉर्ट शॉर्ट है, जो कि आप देख सकते हो यहाँ पे एक लेवल है जो कि स्ट्रॉन्ग लेवल है। प्लस यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे दो रेड के बाद एक ग्रीन बन रही है, दो रेड के बाद एक ग्रीन बनना चाहिए, ये दूसरा पैटर्न हो गया। प्लस यहाँ पे दो हैमर कैंडल हुई है, एक इन्वर एक जो है यहाँ पे स्पिनिंग टॉप है, प्लस एक हैमर कैंडल है, उस हिसाब से इसको ग्रीन कैंडल बनना चाहिए, जो कि मेरा एक शॉर्ट शॉर्ट पैटर्न है। और उस हिसाब से आप देख सकते हो यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनी है, जो कि हमारा यहाँ पे शॉर्ट शॉर्ट डन हो चुका है। तो अभी मैं और शॉर्ट शॉर्ट ढूंढता हूँ गाइज, यहाँ यहाँ पे मैं वेट करके शॉर्ट शॉर्ट के साथ ट्रेड कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैं COMPOUNDING कर रहा हूँ। एक भी ट्रेड हमारी मिस होगी तो हमारा सारा अमाउंट लॉस हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं शॉर्ट शॉर्ट के साथ ही ट्रेड कर रहा हूँ, तो इसलिए मैं वेट करके ट्रेड कर रहा हूँ। तो चलिए अभी मैं देखता हूँ जहाँ पे मुझे एंट्री मिलेगी तो वहाँ पे मैं ट्रेड करूँगा। वेट करिए आप लोग, देखते हैं जहाँ पे मुझे अच्छा खासा शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड मिलेगा तो वहाँ पे मैं ट्रेड करने वाला हूँ। अभी देखता हूँ गाइस ये कैंडल कौन सी क्लोज होती है। अगर कैंडल रेड कैंडल बन जाती तो हम लोग रेड कैंडल बनेगी या ग्रीन कैंडल बनेगी, इस लेवल के अंदर ही क्लोज होगी अगर, तो हम लोग रेड के लिए ट्रेड करेंगे। अभी तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा बिग कैंडल बन चुकी है। अगर ये हैमर कैंडल आके बन जाती है, इस लेवल के अंदर हैमर कैंडल बन जाती है, तो हम लोग को एक शॉर्ट शॉर्ट यहाँ पे रेडी हो जाएगा, तो हम लोग शॉर्ट शॉर्ट के लिए ट्रेड कर देंगे। ये कैंडल को क्लोज होने दीजिए, कौन सा कैंडल यहाँ पे बनता है, तो मैं फिर से यहाँ पे ट्रेड करूँगा गाइज। गाइज जैसा कि मैंने बोला था यहाँ पे अगर हैमर कैंडल बनेगी तो मैं यहाँ पे ट्रेड करूँगा। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो फुल COMPOUNDING यहाँ पे मैंने कर दिया है, जो कि हमारी ट्रेड यहाँ पे शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड विन जा रही है, क्योंकि यहाँ पे मैंने बोला था ये हैमर कैंडल बनेगी तो यहाँ पे मैं ट्रेड करूँगा, क्योंकि यहाँ पे मेरा शॉर्ट शॉर्ट यहाँ पे दिख रहा था मुझे। तो यहाँ पे जैसे ही ये हैमर कैंडल बनी, इन्वर्टेड हैमर कैंडल है, सॉरी गाइज यहाँ पे इन्वर्टेड हैमर कैंडल है, जैसे ही इन्वर्टेड हैमर कैंडल बनी तो यहाँ पे मैंने शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड कर दिया। तो दे, आप देख सकते हो कितना ज़्यादा बिग कैंडल बन रहा है, जो कि hundred percent short short trade हमारी यहाँ पे विन जा रही है। तो आप लोग देखिए क्या होता है इस ट्रेड का रिजल्ट। वेट करिए गाइज, तो देखते हैं इस ट्रेड का क्या रिजल्ट होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारी ट्रेड यहाँ पे शॉर्ट शॉर्ट विन जा चुकी है। अभी मैं वेट करूँगा गाइज और मुझे जहाँ पे शॉर्ट शॉर्ट मिलेगा वहीं पे मैं ट्रेड कर रहा हूँ, क्योंकि आज की इस वीडियो में सिर्फ शॉर्ट शॉर्ट पे ट्रेड कर रहा हूँ। मैं हर ट्रेड पे कैंडल, हर कैंडल पे ट्रेड नहीं कर रहा हूँ। मुझे यहाँ पे वेट करके ट्रेड कर रहा हूँ, जहाँ पे मुझे शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड मिल रही है वहीं पे मैं ट्रेड कर रहा हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो अच्छा खासा अमाउंट हम लोग को ग्रो हो चुका है, टेन डॉलर से one thousand four hundred ninety seven dollar हो चुका है और इसको हम लोग अच्छा खासा ग्रो करने वाले हैं टेन डॉलर से गाइज। हम वेट करते हैं जहाँ पे मुझे अच्छी एंट्री मिलेगी तो हम लोग ट्रेड करेंगे गाइज।
तो गाइज यहाँ पे भी मेरा एक शॉर्ट शॉर्ट पैटर्न हो चुका है। तो यहाँ पे मैं आपके लिए करूँ, यहाँ पे मैं आपके लिए ट्रेड करूँगा गाइज। तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मैंने आपके लिए फुल COMPOUNDING कर दिया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मैंने फुल COMPOUNDING कर दिया है आपके लिए। तो देखते हैं इस ट्रेड का क्या रिजल्ट होता है। यहाँ पे मैंने जितना भी ट्रेड था मेरा सारा का सारा अमाउंट यहाँ पे मैंने COMPOUNDING कर दिया है। तो देखते हैं इस ट्रेड का क्या रिजल्ट होता है। एक थोड़ा मेरा ट्रेड रॉन्ग हो चुका है, थोड़ी सी रॉन्ग एंट्री हो चुकी है, फिर भी देखते हैं इस ट्रेड का क्या रिजल्ट होता है। और देखते हैं गाइस क्या होता है इस ट्रेड का रिजल्ट। अभी यहाँ पे बहुत सारा टाइमर बचा हुआ है, तो देखते हैं इस ट्रेड का क्या रिजल्ट होता है। मेरे हिसाब से इसको ग्रीन कैंडल बनना चाहिए अच्छा खासा, यहाँ पे इस कैंडल को ग्रो करना चाहिए गाइस। तो देखते हैं क्या होता है, बिग कैंडल बनना चाहिए। तो देखते हैं क्या होता है इस ट्रेड का रिजल्ट। अभी यहाँ पे नेटवर्क इशू की वजह से थोड़ा सा यहाँ पे देख सकते हो गाइस अभी क्या होता है देखते हैं। यहाँ पे नेटवर्क इशू की वजह से यहाँ पे स्टक हो चुका है, तो देखते हैं क्या होता है। अभी यहाँ पे देखते हैं क्या होता है गाइस, हमारी ट्रेड यहाँ पे विन जाती है क्या होता है। मेरे हिसाब से तो विन ही जानी चाहिए। अभी मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो देखते हैं क्या होता है इस ट्रेड का रिजल्ट गाइस। सो गाइस तो आप यहाँ पे देख सकते हो नेटवर्क इशू की वजह से यहाँ पे मुझे दिख नहीं रहा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा hundred percent short short trade win जा चुकी है, जो कि मेरा यहाँ पे फुल अमाउंट यहाँ पे शॉर्ट शॉर्ट विन जा चुका है। और आप बैलेंस भी देख सकते हो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो कैंडल कितनी स्ट्रॉन्ग कैंडल बनी हुई है। प्लस आप यहाँ पे बैलेंस देख सकते हो two thousand seven hundred ninety nine dollar हो चुका है। अच्छा खासा अकाउंट ग्रो हो चुका है, जो कि टेन डॉलर से हम लोग यहाँ पे कर रहे थे COMPOUNDING. अभी हमारा अच्छा खासा अकाउंट ग्रो हो चुका है। अभी मैं और ट्रेड करने वाला हूँ, आप लोग वेट करिए, देखते हैं इस ट्रेड को कहाँ तक हम लोग ले जा पाते हैं, कहाँ तक ग्रो कर पाते हैं। वाले गाइस तो यहाँ पे मैं फुल COMPOUNDING करने वाला हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस, यहाँ पे मैंने फुल COMPOUNDING कर दिया है। और यहाँ पे मैं हंड्रेड परसेंट सिलेक्ट करके, तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मैंने हंड्रेड परसेंट सिलेक्ट करके फुल COMPOUNDING कर दिया है। ये थोड़ा सा मेरा ये वाला ट्रेड रॉन्ग लग चुका है, तो देखते हैं इस ट्रेड का क्या रिजल्ट होता है गाइज। ये वाली हमारी जो ट्रेड है बहुत ज़्यादा थोड़ा सा इंटरनेट इशू की वजह से यहाँ पे थोड़ा रॉन्ग लग चुका है। तो देखते हैं इस ट्रेड का क्या रिजल्ट होता है। मेरे हिसाब से इसको तो हंड्रेड परसेंट विन जाना चाहिए, इन दोनों को हंड्रेड परसेंट विन जाना चाहिए। इसका देखते हैं क्या होता है ये वाली हमारी ट्रेड है, क्या होता है इसका रिजल्ट। तो देखते हैं अभी थोड़ा सा यहाँ पे अगर बिग कैंडल बन जाएगी तो अच्छा खासा हम लोग का अमाउंट ग्रो होने वाला है। अगर ये भी विन जाएगी तो अच्छा खासा अमाउंट ग्रो हो जाएगा। तो देखते हैं क्या होता है। अभी फाइव फोर हो रहा है गाइस, तो देखते हैं।
तो गाइस देख सकते हो हम लोग अच्छा खासा अमाउंट ग्रो हो चुका है, जो कि फाइव थाउजेंड डॉलर हो चुका है गाइस। ये दिखा रहा है जो मैंने यहाँ पे ट्रेड लगी थी, नेट की वजह से यहाँ पे स्टक हो चुका है, तो ये हट नहीं रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो फाइव थाउजेंड डॉलर हो चुका है, जो कि टेन डॉलर से हम लोग यहाँ पे स्टार्ट किए थे और फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड डॉलर हो चुका है, जो कि बहुत ही अच्छा खासा अमाउंट हम लोग का ग्रो हो चुका है गाइज। तो आज के लिए बस इतना ही गाइज। आज के लिए अब मैं ट्रेड नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि अच्छा खासा अमाउंट ग्रो हो चुका है। अगर ये लॉस होगा तो हमारा सारा अमाउंट जा सकता है, तो हम लोग यहाँ पे रिस्क नहीं लेने वाले हैं। तो चलिए, अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। कुछ भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे टेलीग्राम पे डीएम कर सकते हो जो।